नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का विन्ध्या टाइम्स में। Madhya Pradesh के पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ के गढ़ छिंदवाड़ा में बड़ी दरार पड़ गई है। कांग्रेस के पूर्व विधायक और प्रदेश महासचिव चौधरी गंभीर सिंह 13 मार्च को BJP में शामिल हो गए। उनके साथ साथ 40 से ज्यादा कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने BJP का हाथ थाम लिया। उन्हें BJP प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा और न्यू ज्वाइनिंग टोली के प्रदेश संयोजक डॉक्टर नरोत्तम मिश्रा ने पार्टी की सदस्यता दिलाई है। चौधरी के साथ साथ किसान कांग्रेस के अध्यक्ष चंद चौरैया, जिला कांग्रेस कमेटी के उपाध्यक्ष सतीश मिश्रा, हरई जनपद अध्यक्ष कंचना उइके, चौरई नेता प्रतिपक्ष नगर पालिका अर्जुन रघुवंशी, हर्रई जनपद पंचायत सदस्य रीति उइके, तामिया जनपद अध्यक्ष तुलसी परतेती भी BJP में शामिल हो गईं। प्रदेश अध्यक्ष वीडी शर्मा ने सभी का स्वागत किया। इस अवसर पर प्रदेश शासन के मंत्री एदल सिंह कसाना, पार्टी के प्रदेश मीडिया प्रभारी आशीष अग्रवाल, जिला अध्यक्ष विवेक बंटी साहू और मोनिका बट्टी उपस्थित थे। दूसरी ओर कांग्रेस के वरिष्ठ नेता डॉक्टर गोविंद सिंह ने प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी से भोपाल में मुलाकात की। इससे लेकर गोविंद सिंह ने मीडिया से कहा कि मैं यहां किसी भी चुनावी चर्चा के लिए नहीं आया था। जीतू पटवारी हमारे पार्टी अध्यक्ष हैं, मैं पहले भी मिलने आता था, आज भी मिलने आया हूं। इस दौरान सिंह ने पार्टी से किसी भी तरह की नाराजगी से इनकार किया है। चुनाव लड़ने के सवाल पर उन्होंने कहा कि इस पर विचार कर रहे हैं। वहीं प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष जीतू पटवारी ने गोविंद सिंह को द्रोणाचार्य कहा। उन्होंने कहा कि गोविंद सिंह हमारे द्रोणाचार्य हैं, हमें उनसे बहुत कुछ सीखने को मिलता है। बता दें, अफवाह उड़ी थी इससे पहले 11 मार्च को कांग्रेस के पूर्व विधायक अरुणोदय चौबे, शिवदयाल बागरी और जिला उपाध्यक्ष कमरुद्दीन सहित कई नेता BJP में शामिल हुए थे।